अगर ये समझ रहे हो कि मैं किसी खेट में खड़ा हूं तो ऐसा नहीं है। पुणे शहर के बीचों बीच जो यरणवा परिसर है इलाका है वहां पर ब्यार्टी का जो रोड है। वहाँ पर मैं आया हूँ और आप देख सकते कि सारा यह जो बियाटी का रोड है वहाँ पर सुर्य फूल की जो खेती है फसल है यह उगाई हुई है इसका उद्देश क्या है अगर किसी किसान ने यह खेती की होती तो उसे प्रती एकर आठ से नौट कुइंटल इतनी इतना सुर्य फूल की फसल मिली होती और आज सुर्य फूल का अगर हम भाव देखे तो साड़े चार से पांच हजार प्रती कुइंटल याने लाकों की कमाई ऐसे इस सड़क के बीच में जो जगह है वहाँ पर खेती करके किसी भी किसान को मिल सकती थी लेकिन यह जो फसल यहां प अपने फसल उगाई है क्या मकसद क्या है आपका मकसद तो रोड को सुशोविकन करना ही है पुने महानगरपाले के ने हमारे कमपोनी को बीओटी तत्व के उपर दिया हुआ है तो इसमें क्या है कि रोड की खुपसूरती भी बढ़ती है और जब कोई ट्राफिक में या को सीड्स बरना चालो होगे तो सीड्स बरने के बाद में जो हमारे स्थानिक पंची है उनके लिए बहुत सारा अच्छा खाना मिल सकता है और आप देख सकते हो कि हर एक फुल के उपर आपको मधुमक्खी बिन बिनाती हुई दिखती है तो वो आभी मतलब हमारा छोटा सा प पदले कि वो मधमस मक्खी की संक्या बढ़ने में भी कापी मदद होने वाली है इसके लिए हमने यह सूर्य फूल लागने का प्रबंद किया है इतना बड़ा यह जगा कितनी लंबी है करीबन एक से देड़ किलोमेटर तक जगा है रोड है करीबन एक एकर की जगा हो सकती ह गेलने आपने आठ से नौ कींटल शूर्या फूल उसकी जो फिज होती है उसका इंतजाम कर लिया है विल्कुल कह सकते हो और बाजार में अगर बेच दिया तो लाकों रूपे भी मिल सकते है बाजार में हार एक चीज बाजार में बेची नही जाती है हर एक चीज ना बीन कि रोड़ पे लगाया है तो सीमेट कॉंक्रेट के जंगल में आपने आप ही बताते हो के पंच्छों को कुछ खाने को नहीं मिलता है इसके लिए पंच्छों को खाने की एक अच्छी कोशिस हमने हमरे लुंकर रेलिटी ग्रुप से की हुए है उसके देखिये तेरे पे मुस्कान है दत्ता के सूर्य फूल की फसल उगाई है उद्देश है कि जो पंची है उन्हें खाद मिलना चाहिए लेकिन जो दूसरी जो एंगल है दूसरा जो एंगल है कि किसान ने कि अगर ये फसल ली होती तो उसे लाखों की कमाई हो जाती जो नजारा है वो बह अजम हो गया है पंकर्ष खेलकर पूने आज तक कि